इक्कीस मई उन्नीस सौ इक्यानवे को अमेरिका में एक टेलीफोन बजता है। एक इक्कीस साल का लड़का फ़ोन रिसीव करता है तो दूसरी तरफ से एक शख्स बताता है कि तुम्हारे पापा की मौत हो गई है, तुम जल्दी से इंडिया चले आओ, अंतिम संस्कार करना है। ये सुनते ही लड़का जमीन में बैठकर रोने लगता है, क्योंकि उसने अपनी दादी को तो एक हत्याकांड में पहले ही खो चुका था। लेकिन ये गम तब और भी ताज़ा हो गया जब अपने पापा के शरीर के टुकड़ों को उसने कंधा दिया। जाहिर था कि एक बड़ा पॉलिटिकल करियर उसके सामने था, मगर पॉलिटिक्स का पी भी उसे नहीं आता था। विदाउट एक्सपीरियंस वो राजनीति में माँ के सहारे तो खड़ा हुआ, लेकिन अपनी ही गलती और जीरो नॉलेज के चलते उसे एक बड़ा सेटबैक झेलना पड़ा। एक तरफ भर भर के लोगों ने उसे ट्रोल किया तो दूसरी तरफ बैक टू बैक पार्टी की हार ने साफ कर दिया कि जनता उसे नहीं चाहती। एक वक्त तो ऐसा आया जब लगा कि उसके पॉलिटिकल करियर का अंत हो गया है, लेकिन उसने हार नहीं मानी। वो फिर उठ खड़ा हुआ, जनता के बीच गया, उनकी नाराजगियों को सुना और आखिरकार वो लाखों लोगों के दिलों तक जा पहुंचा। ये लड़का था दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र की सबसे पुरानी पॉलिटिकल पार्टी का युवराज rahul gandhi। जी हाँ, वही राहुल जिसे पूरे इंडिया ने पप्पू नाम का टैग दिया है। लेकिन दो हज़ार चौबीस में ऐसा क्या हो गया कि ये लोगों का विश्वास जीतने में सफल रहा? आखिर कैसे rahul gandhi मोदी के जादू को हटाकर लोगों के दिलों में मोहब्बत की दुकान खोल पाए और करोड़ों लोग तो राहुल को भारत का नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर मान चुके हैं। आखिर क्या है rahul gandhi की असली कहानी और क्या अब नए यूथ इन्हें अपना लीडर मान चुके हैं? समझेंगे सारे की पॉइंट्स को इस वीडियो में, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। साल था उन्नीस सौ सत्तर और तारीख थी उन्नीस जून, जब नई दिल्ली के सबसे बड़े पॉलिटिकल घराने में rahul gandhi का जन्म हुआ। वही राहुल जिसे जन्म से ही ऐसा देखा गया जैसे वो प्रधानमंत्री बनने के अधिकार के साथ पैदा हुए, लेकिन ये एक्सपेक्टेशन उनके जिंदगी की रियलिटी नहीं बन पाई। बड़े होते होते उनके लाइफ में दो इंसिडेंट ऐसे हुए जिन्होंने उनके परिवार को तोड़ कर रख दिया, लेकिन तब ये समझने के लिए शायद वो काफ़ी छोटे थे। इसमें पहली घटना तो खुद उनकी दादी की मौत थी, जिन्हें उनके ही बॉडीगार्ड ने गोली मारकर मार डाला था और कोई कुछ नहीं कर पाया। ये सब जब हुआ तब राजीव गांधी इंडियन पायलट थे और राहुल की उम्र केवल चौदह साल थी। पहले हालांकि वो दिल्ली के मॉडर्न स्कूल से ही पढ़ते थे, लेकिन नाइनटीन एटी टू में आगे की पढ़ाई करने के लिए उन्हें दून स्कूल भेजा गया और दादी की हत्या के बाद उन्हें वापस से बुला लिया गया। सिक्योरिटी रीजंस के चलते उन पर और उनकी बहन पर बंदिशें थी कि वो घर से ही पढ़ाई करें और कहीं ना कहीं इसी फैसले ने rahul gandhi की परवरिश में एक बड़ा रोल निभाया। हालांकि राजीव हमेशा इस बात का ख्याल रखते थे कि राहुल सादगी से जीना सीखे, लेकिन भारत के सबसे बड़े राजनीतिक फैमिली में पैदा होने के अपने ही फायदे और नुकसान थे। फायदा ये था कि सभी ऐशो आराम उनके पास था और नुकसान ये था कि भारत की असल रियलिटी, गरीबी, अमीरी जैसे परेशानियों को वो कभी समझ ही नहीं पाए। आलम यह था कि राहुल न घर के बाहर जा सकते थे और न बाहर से कोई उनके घर के अंदर आ सकता था।
ले देकर सुरक्षा कर्मियों के साथ राहुल खेला करते थे और उनकी दादी को मारने वाला भी एक सुरक्षा कर्मी ही था। कहते हैं कि यही वो प्रॉब्लम थी जिसने rahul gandhi के दिमाग में एक गहरा प्रभाव डाला। खैर, इन सब बातों से गुजर कर राहुल जैसे तैसे बड़े हुए और उन्हें इस चार दीवारी से बाहर जाने का मौका मिला और यह मौका उनके पास आया नाइनटीन एटी नाइन में, जब दिल्ली के सेंट स्टीफेंस कॉलेज में उन्हें दाखिला मिला। लेकिन यहाँ भी प्रॉब्लम यही थी कि स्टीफेंस कॉलेज में उनके साथ सिक्योरिटी पर्सनल का एक भारी दस्ता रहता था। उन्हें केवल घर से कॉलेज और कॉलेज से घर जाने की अनुमति थी। ऐसे में राहुल ने मन बना लिया था कि सुरक्षा घेरे से पीछा छुड़ाने के लिए वो देश से बाहर जाएंगे और आगे ऐसा हुआ भी। उन्नीस सौ नब्बे में राहुल ने अमेरिका के रोलिंस कॉलेज में एडमिशन लिया और यहाँ सिक्योरिटी रीजंस के चलते उनकी पहचान गुप्त रखी गई। यहाँ लोग उन्हें राहुल विंसी के नाम से जानते थे। केवल इंडियन गवर्नमेंट और फ्लोरिडा पुलिस के कुछ बड़े अफसर ही इस बात को जानते थे कि राहुल अमेरिका में है। चीजें अब राहुल के लिए नॉर्मल जरूर थी, लेकिन उनकी ये नई जिंदगी तब बदल गई जब अगले साल उनके पिता राजीव गांधी की भी हत्या हो गई। यह हत्या तब हुई जब वो देश के प्रधानमंत्री थे और जब उनके साथ ये हुआ तो कांग्रेस को एक बड़ा झटका लगा। आलम यह रहा कि गांधी परिवार सालों तक राजनीति से दूर रहा। सोनिया गांधी तब खुद इस बात से राजनीति में नहीं उतरना चाहती थी कि वह परिवार के बाकी सदस्यों को भी खो देंगे। एक तरफ जहां भारत की राजनीति में एक अलग ही माहौल था, वहीं उन्नीस सौ चौरानवे में अमेरिका से बैचलर डिग्री लेने के बाद rahul gandhi लंदन आ गए और कैम्ब्रिज में एम फिल करने के लिए एडमिशन ले लिया। इस दौरान राहुल ने एक मैनेजमेंट कंसल्टेंसी फर्म में भी काम किया, लेकिन आखिरकार उन्हें अपना रुख भारत की तरफ करना ही पड़ा, जहां एक बड़ा पॉलिटिकल करियर उनका इंतजार कर रहा था। इंडिया आकर दो हज़ार दो में राहुल ने भारत में बैंक ऑप्स नाम की एक इंजीनियरिंग डिजाइन आउटसोर्सिंग फर्म खोली, लेकिन क्योंकि इनका नाम rahul gandhi से जुड़ा था, इसीलिए उन पर आरोप लगने लगे कि पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस के चलते इस फर्म को बड़े प्रोजेक्ट बड़े आसानी से मिल जाते हैं। इन सब क्रिटिसिज्म ने राहुल को राजनीति की तरफ मुड़ने के लिए मजबूर कर दिया। साल दो हज़ार चार ये वो साल था जब ये तय हो गया कि राहुल का करियर अब राजनीति से जुड़ने वाला है। हालांकि उन्हें सक्सेस मिलेगी या नहीं, ये एक बड़ा सवाल था, लेकिन कांग्रेस के चाहने वालों के लिए ये एक उगते सूरज की तरह थे जो पार्टी को बड़ी ऊंचाइयों तक ले जाने वाले थे। शायद आपको यकीन ना हो, लेकिन शुरुआत में हुआ भी कुछ ऐसा ही। सबसे पहले इनको उनकी मां की सबसे सेफ सीट अमेठी से चुनाव लड़ाया गया और वहां से वो जीते भी, लेकिन जीतने के बाद भी उन्होंने मनमोहन सरकार से कोई मंत्री पद नहीं लिया, बल्कि इसके बदले उन्होंने देश में घूमकर भारत के बारे में ज़्यादा जानकारी इकट्ठा करने की कोशिश की। दलितों के घर रात गुजारना, नरेगा मजदूरों के साथ मिट्टी डालना, मुंबई की लोकल ट्रेन्स में सफ़र करना और स्कूल कॉलेज के बच्चों से बातचीत करना, ये सब काम उन्होंने किया।
अपने इसी डाउन टू अर्थ नेचर से वो दो हज़ार सात में कांग्रेस के महासचिव भी बने और उन्हें यूथ कांग्रेस और एन एस यू आई का प्रभार भी मिला। इस बीच राहुल ने यूथ कांग्रेस में बड़े बदलाव किए और चारों तरफ इनकी खूब वाहवाही भी हुई। और इसी का रिजल्ट था कि साल दो हज़ार नौ में जब लोकसभा चुनाव हुए तो rahul gandhi की रैलियों की बदौलत कांग्रेस दो सौ छह सीटें जीतने में सफल रही। आप यकीन नहीं करेंगे, लेकिन उस दौर में तब मीडिया राहुल की दीवानी थी। वो राहुल को पलकों पर बिठाने को तैयार थी। इस जीत के बाद तो उन्होंने जल्द ही राहुल को युवराज की उपाधि दे दी। इस चुनाव में कांग्रेस ने यूपी में अच्छी खासी वापसी की। अस्सी में बाईस सीटें उनको मिली। मनमोहन सिंह की अगुवाई में जब लगातार दूसरी बार यूपीए की सरकार बनी तो उम्मीदें लगाई जाने लगी कि राहुल कोई अहम मंत्रालय लेंगे, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। राजनीति में जगह बनाने के बजाय वो मंत्रालय से दूर ही रहे। गांधी परिवार का सदस्य मंत्री बनने के लिए राजनीति में नहीं आता और ये कहावत बरकरार रखी। अब आप सोच रहे होंगे कि राहुल के लिए जब चीजें इतनी अच्छी थी तो परेशानी कहाँ से आई, आखिर इस शहजादे के पप्पू बनने की कहानी कहाँ से शुरू हुई, ऐसा क्या हुआ जो यह अर्श से फर्श पर आ गए? वेल, उनके मुश्किल डगर की शुरुआत हुई दो हज़ार दस से, जब लगातार कांग्रेस के घोटालों के धागे की तरह खुलते चले गए। कॉमनवेल्थ से लेकर टू जी स्पेक्ट्रम जैसे कई बड़े घोटाले कांग्रेस के नाम सामने आने लगे। एक तरफ तो लोग पहले ही कांग्रेस से गुस्सा थे, ऊपर से इस पूरे घोटाले के जवाब देने की बारी आई तो राहुल कहीं भी नजर नहीं आए। इसके अपोजिट अन्ना हजारे के भ्रष्टाचार विरोधी आंदोलन से भी लोगों का कांग्रेस पर गुस्सा बढ़ने लगा। और कमाल की बात तो ये थी कि उनको इसका जवाब तक नहीं दिया गया। एक तरफ ये सारे इशूज चल ही रहे थे कि साल दो हज़ार बारह में यूपी का चुनाव आ गया। यहाँ कांग्रेस ने ज़्यादा से ज़्यादा सीट लेने की कोशिश की, लेकिन उनकी पार्टी महज अट्ठाईस सीट ही जीत सकी, जो कि पिछली बार से केवल छह सीट ज़्यादा थी। बस यहीं से समझिए कि राहुल की राजनीति का एक बुरा दौर शुरू हो गया। अब तक जो मीडिया उन्हें देश के शहजादे के रूप में देखती थी, वही मीडिया अब उन्हें पप्पू की तरह ट्रीट करने लगी। और इस सोच को बढ़ावा मिला जब बीजेपी में नरेंद्र मोदी का उभार शुरू हुआ। उन्होंने अपनी मार्केटिंग के लिए rahul gandhi को निशाना बनाया और उन्हें बेवकूफ दिखाने की कोशिश करने लगे। नतीजा ये हुआ कि rahul gandhi पर जोक पड़ने लगे। बीजेपी I T cell द्वारा अफवाह फैलाई जाने लगी। उनके भाषणों की क्लिप काट कर अक्सर शेयर की जाती और सोशल मीडिया पर उन्हें अक्सर पप्पू कहकर बुलाया जाने लगा। जाहिर था न केवल यूथ बल्कि भारत के कोने कोने तक rahul gandhi लोगों के लिए बस पप्पू बनकर रह गए और उनकी असल छवि कहीं खोकर रह गई। इसी बीच उनके एक पुराने इंटरव्यू की क्लिप भी वायरल हुई, जहां वो गलत इंग्लिश बोलते दिखाई दिए। उनके स्लिप ऑफ टंग को इतनी बुरी तरह से ट्रोल किया गया कि वो लोगों के लिए एक नाकाबिल राजनेता बनकर रह गए। फिर दो हज़ार तेरह में केदारनाथ में आई आपदा के दौरान भी राहुल कहीं नहीं दिखाई दिए। इससे उनकी छवि छुट्टी पर रहने वाले राजनेता की बन गई, जो मुश्किल की घड़ी में देश से कहीं गायब था। अब तक लोगों का कांग्रेस और राहुल दोनों से भरोसा उठ चुका था और इसके अपोजिट मोदी लहर इतनी बड़ी हो गई कि लोगों को बाकी सभी पार्टी छोटी लगने लगी। इसी का नतीजा रहा कि दो हज़ार तेरह में जब rahul gandhi को पार्टी का वाइस प्रेसिडेंट बनाया गया तब दिए गए भाषण में उन्होंने सत्ता को जहर बताया। कांग्रेस इस अवसर को राहुल की बड़ी लॉन्चिंग के लिए तैयार कर रही थी, लेकिन वो फ्लॉप हो गई। दागी नेताओं को बचाने के लिए लाए गए अपने ही सरकार के अध्यादेश को उन्होंने बकवास और फाड़ कर फेंक देने लायक बताया। इसके बाद पार्टी के सीनियर नेता राहुल से नाराज हो गए। दो हज़ार तेरह के आखिर में हुए पांच राज्यों के चुनाव में कांग्रेस चार जगह बुरी तरीके से हार गई, जिसका कारण मोदी लहर ही था। लेकिन राहुल का कम सक्रिय होना भी इसका एक बहुत बड़ा कारण था। दो हज़ार चौदह के चुनाव में राहुल और उनकी पार्टी बिल्कुल आक्रामक ना हो सकी। इसका नतीजा ये हुआ कि कांग्रेस महज चौवालीस सीटों पर सिमट कर रही। राहुल ने इस हार की जिम्मेदारी ली और इससे सबक लेने की बात कही। हालांकि कांग्रेस के कई सीनियर नेताओं का मानना था कि यह राहुल की नहीं बल्कि संगठन की हार है, लेकिन राहुल ने लोकसभा में पार्टी का नेता बनने की जिम्मेदारी नहीं ली। दो हज़ार पंद्रह में वो पचपन दिन के लिए कहीं चले गए। इसके बाद मीडिया के अलावा पार्टी भी उनके नेतृत्व को लेकर आशंकित हो गई। दो हज़ार चौदह में हरियाणा, महाराष्ट्र के विधानसभा चुनाव में शुरू हुआ हार का सिलसिला लगातार चलता रहा। असम, पश्चिम बंगाल, केरल, तमिलनाडु, झारखंड, जम्मू कश्मीर, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में कांग्रेस एक नहीं बार बार हारती रही और दूसरी तरफ राहुल की इमेज बुरी तरह से बर्बाद हो गई। आलू डालकर सोना निकालने जैसा एडिट वीडियो उनकी इमेज पर चिपका दिया गया, जबकि ये असल में मोदी जी द्वारा दी गई एक स्टेटमेंट थी। ऐसे में जाहिर था कि राहुल दुनिया की नज़र में एक लूजर बनकर रह गए। एक टाइम की सबसे बड़ी पार्टी केवल चार राज्यों में सिमट चुकी थी। कांग्रेसियों को लगने लगा था कि राहुल के अंदर नेता बनने की क्षमता नहीं है। साथ ही राहुल की सलाहकार टीम को भी दोष दिया जाने लगा। लेकिन अभी राहुल की राजनीति का उदय होना बाकी था। दो हज़ार सत्रह के दिसंबर में गुजरात में विधानसभा चुनाव होने थे। अपनी हार को हार न मानकर वह उठ खड़े हुए और उन्होंने गुजरात का रुख किया। वहां जाने से पहले राहुल ने अमेरिका के एक यूनिवर्सिटी में छात्रों से बात की। यहाँ राहुल का एक अलग ही अंदाज देखने को मिला। यहाँ उन्होंने एक कॉन्फिडेंस से सबके सवालों का जवाब दिया और मोदी सरकार पर निशाना भी साधा। इसके बाद राहुल ने मीडिया और सोशल मीडिया में अपना प्रेजेंस बढ़ा दिया और गुजरात में अशोक गहलोत को उन्होंने कांग्रेस का लीडर बनाकर भेजा। अब जाहिर है कि गुजरात प्रधानमंत्री मोदी और बी जे पी अध्यक्ष अमित शाह का गृह राज्य है, इसलिए चुनौती और भी बड़ी थी। ऐसे में राहुल ने लगातार वहां की यात्राएं की। गुजरात से अलग अलग आंदोलनों से उभर कर आए हार्दिक पटेल, जिग्नेश मेवानी और अल्पेश ठाकुर जैसे बड़े युवा नेताओं को उन्होंने अपने साथ में लिया और इस स्ट्रेटजी ने गुजरात में भाजपा को मुश्किलों में डाल दिया। एक सौ अस्सी सीटों की विधानसभा में एक सौ पचास का नारा देकर चली भाजपा इस चुनाव में सिर्फ निन्यानवे में ही सिमट कर रह गई। चुनाव से पहले इकतालीस विधायक वाली कांग्रेस अस्सी का आंकड़ा पार कर गई। कांग्रेस भले ही हार गई, लेकिन दो हज़ार चौदह से निराश कार्यकर्ताओं को गुजरात चुनाव ने जोश से भर दिया था। सलाहकारों की टीम बदलने के बाद से राहुल के राजनीतिक उत्थान का एक नया दौर शुरू हुआ। दिसंबर दो हज़ार सत्रह में राहुल कांग्रेस के अध्यक्ष बन गए। राहुल ने संगठन में बड़े बदलाव किए।
अशोक गहलोत को प्रभारी महासचिव बनाया। कई राज्यों में अध्यक्ष बदले गए। कहा गया कि राहुल ने अब अपनी टीम काम पर लगाई है और अब एक नया राहुल जनता को देखने को मिलेगा। और वो राहुल था प्रधानमंत्री से सवाल पूछने वाला। दो हज़ार सत्रह में उन्होंने सीधे प्रधानमंत्री मोदी से सवाल पूछने शुरू कर दिए। सबसे पहले राफा डील में अनिल अंबानी को फायदा पहुंचाने का आरोप उन्होंने मोदी जी पर लगाया। इसके बाद उन्होंने नारा दिया कि चौकीदार चोर है। ये नारा कांग्रेस के कार्यकर्ताओं के जुबान पर चढ़ गया। राहुल के कद को मजबूत किया। दिसंबर दो हज़ार अठारह में हुए तीन हिंदी पट्टी के राज्यों के चुनाव ने इन तीनों राज्यों राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में भाजपा की सरकार थी। कांग्रेस बिना कोई चेहरा घोषित किए rahul gandhi के नाम पर तीनों राज्यों में चुनाव जीत गई। दो हज़ार चौदह के बाद कांग्रेस ने किसी विधानसभा चुनाव में अकेले भाजपा को नहीं हराया था। इन तीनों राज्यों को बीजेपी का गढ़ और काउबेल्ट का इलाका माना जाता है, लेकिन यहाँ राहुल की कांग्रेस ने बीजेपी को पटकनी दे दी। तीनों राज्यों में कांग्रेस ने बीजेपी को हराकर सत्ता हासिल की। संगठन ने इसका पूरा श्रेय rahul gandhi के सिर बांधा। तीनों राज्यों में जीत के बाद से कांग्रेस के हौसले बुलंद हुए। वो लगातार प्रेस कॉन्फ्रेंस करते रहे। फिर आया साल दो हज़ार उन्नीस के चुनाव का, जहां उन्होंने अपनी जी जान लगा दी, कई रैलियां की, लेकिन आलम यह रहा कि साल दो हज़ार उन्नीस में केवल कांग्रेस बावन सीट ही जीत पाई। खुद अमेठी की सीट जो कभी कांग्रेस की गढ़ थी, वहां से राहुल स्मृति ईरानी से पचपन हजार वोटों से हार गए। यहां से साफ हो गया था कि राहुल की क्रेडिबिलिटी अब जीरो हो गई है और जनता अब उन्हें पसंद नहीं कर और शायद इस पार्टी का भविष्य अब अंधेरे में है। मगर यहाँ भी हार की जिम्मेदारी राहुल ने ली और कांग्रेस के लिए लोगों के दिलों में उठती नफरत और डिट्रस्ट को खत्म करने के लिए उन्होंने एक नई यात्रा शुरू की। इसके लिए उन्होंने साउथ का रुख किया और वायनाड को अपनी कर्म भूमि बनाया। केरल में जहां धीरे धीरे कांग्रेस अपना गढ़ बनाती गई, वहीं उन्होंने भारत के दिलों तक पहुंचने के लिए एक नई यात्रा शुरू की। इस यात्रा को नाम दिया गया भारत जोड़ो यात्रा। इसके तहत उन्होंने कन्याकुमारी से अपनी यात्रा शुरू की और कश्मीर तक जा पहुंचे। इस यात्रा में वो भारत के ऐसे ऐसे इलाकों से गुजरे जहां उन्हें देश की गरीबी का एहसास हुआ। वो बेहद ही निचले तबके से जुड़ने में इस यात्रा में सफल हो पाए। लोग उन्हें एक स्ट्रॉन्ग लीडर की तरह देखने लगे। लेकिन यहाँ राहुल की मुश्किलें तब बढ़ी जब एक पुराने मानहानि के दावे में उन्हें दो साल की सजा सुनाई गई। साथ ही उनकी सदस्यता एक संसद से छीन ली गई। इसी बीच उनसे उनका घर तक छीन लिया गया। बीजेपी ने मौका देखकर उन पर अटैक किया, लेकिन कहीं ना कहीं बीजेपी का यह अटैक बैकफायर हो गया। लोगों को राहुल के प्रति नफरत के बजाय सिंपैथी क्रिएट होने लगी और उनके साथ जो हुआ उसे अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार देने लगे। आलम यह रहा कि सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले पर स्टे ऑर्डर लगा दिया, जिससे उन्हें वापस उनकी सदस्यता मिली और लोगों के दिलों में उनके लिए प्यार आने लगा। और इसी का नतीजा ये हुआ कि दो हज़ार चौबीस में जब चुनाव में वो खड़े हुए तो बीजेपी सरकार के अकाउंट क्लोज करने के बाद भी राहुल पर लोग भरोसा दिखा पाए। हालांकि वो जीत तो नहीं पाए, लेकिन बीजेपी के खिलाफ इंडियंस अलायंस बनाकर वो दो हज़ार चौबीस में एक स्ट्रॉन्ग ओपोजिशन खड़ा कर पाए। कांग्रेस यहाँ केवल निन्यानवे सीट जीती है, लेकिन ये बात तो साफ हो गई कि उनका प्रदर्शन दो हज़ार उन्नीस से काफ़ी बेहतर है और इसका सबसे बड़ा क्रेडिट भारत जोड़ो यात्रा और राहुल की कभी ना हार मानने वाली स्पिरिट को जाता है। अब आगे वो कितने आइडियल नेता बनकर उभरते हैं और आखिर कैसे लोगों के दिलों में मोदी की तरह अपनी जगह बनाते हैं, ये तो वक्त ही बताएगा। लेकिन एक बात तो साफ है कि ये वो राहुल नहीं है जो दो हज़ार चौदह में इन्हें पेश किया गया था। अब न केवल इनका रुख बदला है बल्कि इनका मुद्दा भी काफी हद तक बदल गया है और आने वाला समय शायद इनके लिए ब्राइट हो सकता है। और इस पर आपका क्या कहना है, हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे शेयर जरूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।